लोकसवा चुनाव के नजदीक आने के साथ ही विपक्षी गठमंदन में परधान मंत्री पद के लिए जोर आजमाई शुरू हो गई है राष्टिय जनता दल नेता तेजस्वी यादव ने कहा है कि उनकी परधान मंत्री पद के लिए उसी उमिद्वार के नाम का समर्थन करेगी जिसका नाम सभी विपक्षी दल मिलकता करेंगी उन्होंने कहा कि परधान मंत्री पत की उमिदवारी के लिए राहुल गांधी एक मात्र नेता नहीं है इसके साथ ही उन्होंने साप कर दिया कि परधान मंत्री पत के उमिदवार का नाम कॉंग्रिस पार्टी एक तरफा तै नहीं कर सकती है इससे पहले कॉंग्रेस पार्टी की वर्किंग क्रामेटी की बैठक में परधान मंत्री पद के लिए राहुल गांधी का नाम टाय किया गया था। ऐसे में तेजस्वी यादव का बयान इस बात के संकेत देते हैं कि विपक्ची महागटबंदन में परधान मंत्री पद को लेकर काफी खीच तान होने वाली है। तेजस्वी यादव ने पटना में कहा कि सभी विपक्ची दल एक साथ बैठेंगे और पधान मंत्री पत के उमिद्वार का नाम तै करेंगे। इस दोड़ में राहुल गांधी एक मात्र उमिद्वार नहीं है। उन्होंने कहा कि कई अन्य विपक्ची दल के नेता भी है जो पधान मंत्री पत की दौड़ में हैं। पधान मंत्री पत की दौड़ में शामिल हैं। तेजस्वी यादव ने हलाकि साफ किया कि वो याराश्टिय जन्ता दल सन्युक्त विपक्च द्वारा तै किये गए किसी भी नेता के नाम का समर्थन करेगी। उन्होंने कहा कि उनकी पाटी का केवल एक ही मक्सद है। और वो ये है कि सभी विपक्च दल किसी ऐसे नाम को तै करें। जो सम्विधान की सेवा करें। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी भी नेता हो सकते हैं। लेकिन इसके लिए राहुल गांधी को सभी गयर बीजेपी दलो को एक महा गटवंदन के लिए एक जुट करना होगा। उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस पार्टी की पूरे भारत में पहुंच है और वो एक महत्रपुर्ण भूमिका निभा सकती है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी जोड़ा कि विपक्ची दलों के बीच पढ़ान मंत्री पता कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। क्योंकि कई मुद्दे ऐसे हैं जो इससे बड़े हैं और वो उन मुद्दों के लिए काम कर रहे हैं। पेरो रिपोर्ट रैड नेटवर्क। झाल